इस मूवी के मेन करेक्टर में दो बहन भाई शामिल है लड़की का नाम आईरेस है और एक उसका चोटा भाई है उन दोनों के पेरेंट्स की टेथ हो चुकी थी और वो फाइनेशिली इतने स्टेबल नहीं थी आईरेस के चोटे भाई को ब्लड कैंसर था जिसके लिए उसे बहुत सारे पैसे चाहिए थे कि वो अपने भाई का कोई इलाज करवा सके आईरेस इसी चीज़ के लिए जॉब ढून रही थी वो एक रेस्टरेंट में जॉब इंटर्वियो के लिए जाती है लेकिन वो आद्मी उसे कहता है कि आपको बात में बताया जाएगा कि आप स्लेक्ट हुई है या नहीं आईरेस घर आजाती है और अगले दिन अपने भाई के डॉक्टर से मिलती है वो अपने भाई से रिलेटेड उस डॉक्टर से बातें कहरे रही होती है कि डॉक्टर उसे एक आदमी से मिलवाता है जिसका नाम शेफर्ट होता है वो आईरिस से मिलता है और कहता है कि मैं आपकी परिशानी को जानता हूं कि आप अपने भाई की ट्रीट्मेंट को लेके काफी परिशान है क्योंकि आपके पास पैसे नहीं है लेकिन मैं इसको हल कर सकता हूं आपको बस मेरी गेम में हिस्ता लेना होगा जो कि एक इसम का टियर है अगर आप उसे क्लियर कर लेंगी तो आपको इतने पैसे मिल सकते हैं कि आप अपने भाई का इलाज भी करवा लें और आप बहुत अमीर हो सकेंगी आईरिस मशबूर थी और उसके पास इसके इलावा और कोई आप्शन नहीं थी लेकिन आईरिस को ये सब मजाग भी लग रहा था तो वो डॉक्टर की दरफ देखती है तो डॉक्टर उसे कहता है कि ये सच है कुछ टाइम पहले मिस्टर शेफिट ने मेरी भी हैल्प की थी आईरिस ये भी बताती है कि उसके भाई को बॉन मेरोड ट्रांस्प्लांट की भी जरूरत है दॉक्टर शेफिट उसे कहता है कि भई मैंने आपको कहा ना आपको परिशान होने के जरूरत ही नहीं है आपको बस एक पार्टी में आना होगा और वहाँ पर आकर एक गेम खेलनी होगी बस तो आईरिस उसे सोचने के लिए कुछ वक्त मांगती है डॉक्टर शेफट उसे कहता है कि याद रुखिएगा मुझे रात आठ पुचे से पहले बता दीचेगा और अगर आप ये गेम जीच जाएंगी तो आपको बहुत सारे पैसे मिलेंगे इविन मैं अपके भाई के लिए बोन मेरा टोनर भी ढून दूंगा आईरिस वहाँ से चले जाती है और उसके जाने के बार डॉक्टर और मिस्टर शेफट अब इसमें बाते करने लगते हैं शेफट आईरिस की तरीफ कह रहा होता है कि ये काफी अच्छी प्लियर साबित होगी ना इसकी कोई फैमिली है और ये अपने भाई के लिए लड़ रही है आईरिस जब घर जाती है तो उसे उस जॉब से कॉल आती है जहां पर वो इंटर्व्यू देने गई थी वो उसे कहते हैं कि सोरी आप रिजेक्ट हो चुकी है आईरिस का बहुत दिल दुखता है और उसके पास और कोई आप्शन भी नहीं बजी थी तो इस शेफट को कॉल करके कहती है कि मैं आपकी पार्टी में आ रही हूँ आईरिस अपने भाई के पास जाती है और उसे प्यार से कहती है कि आज ना मेरी फ्रेंड्स के साथ मेरी पार्टी है तो मुझे रात वहाँ ही रहना होगा और फिर मैं सुब आपके पास आउंगी ठीक है आईरिस का छोटा भाई ओकी कहतेता है फिर शाम को आईरिस को शेफट की बेजी कई काड़ी पिक करती है वो जैसे ही शेफट के उस प्लेस पर पहुंचती है तो उसे वेटिंग एरिया में बिठाया जाता है यहाँ पर टोटल आट लोग थे और वहाँ पर दो आदमी भी थे एक लुकस और एक काल जोके उस से मिलते है वो दोनों आईरिस को बाकी लोगों से इंट्रड्यूस कराते है और बाकी लोगों के बारे में भी उसको बताते है वहां पर एक बुड़ी औरत भी ती जोके पैरलाईस थी एक आआग्मी था जोके बहुत ज़्यादा जुआ खेला करता ठाथ एक ऐसा आढमी था जोके यहाँ पर इसलिए आया था क्योंके उस पर बोहुत ज़्यादा उधार था और उसने किसी के पैसे वापस करने थे एक और आदमी था जो कि पहले आर्मी में हुआ करता था और एक लड़की भी वहाँ पर थी जो कि खामोश पैटी हुई थी और किसी को नहीं बिला रही थी वो लोग अभी बाते कर ही रहे होते हैं कि शेफट का बटलर वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि अपना सब समान इविन मुबाइल फोन भी यहाँ छोड़कर टिनर डेबल पर आ जाएं उन लोगों के वहाँ पहुँचने के बाद शेफट भी आ जाता है और उसके साथ उसका बेटा भी होता है उन सब के आगे वाइन और मीट रखा जाता है तो आईरेस कहती है कि मैं तो वेजिटेरियन हूँ और मैं यह नहीं खा सकती तो शेफट उसे कहता है कि तुम यह खा लो मैं तुमें इसके बदले में 10,000 डॉलर्स दूँगा आईरेस दी सुनकर काफी शोक रह जाती है कि सर्फ मीट खाने के 10,000 डॉलर्स और वो फिर मीट ठाना शुरू करते दी है शेफट उस पर हंसने लगता है और कहता है देखो जिसने सारी जिन्दगी मीट नहीं खाया वो पैसों के खातेर आज खा रही है यानि इस दिहामें ये भी साहिर हो रहा था कि वो आज इन सब को पैसों के खातेर अचीबों गरीब प्लेयर्स देने वाना था वहाँ पर एक और बिसनिसमैन जिस पर काफी उतार था वो वाइन नहीं पी रहा होता तो शेफट उसे कहता है कि तुम वाइन क्यों नहीं पी रहे हो तो वो कहता है कि नशे ने मेरी जिन्दकी खराब कर दी थी जिसकी वज़ा से मेरा पैसा टूपता गया शेफट उसे कहता है कि मैं तुम्हें भी 10,000 डॉलर्स दोंगा तुम वाइन पी लो यह देकर शेफट काफी खुश होता है कि मैं लोगों को कंट्रोल कर सकता हूं आप टीनर खतम होता है और शेफट उटकरा होता है हो कहता है कि अब मैं आपको बता judgments क्या है हो कहता है कि हम यहाँ पे गेम कहय साथ कि जाएंगे तो शेफट उनसे कहता है जो टाइम पर अपना डेर ना चूस कर पाया वह इलिमिनेट हो जाएगा और जिसमें एंड तक खेलने की ताकत बची रही वो जीट जाएगा शेफट कहता है कि अभी भी टाइम है मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा अगर कोई गेम छोड़के जाना चाता है तो अभी भी जा सकता है तभी वो बिसनिसमें उटता है जिसको शेफट ने 50,000 डोलर्स दिये थे वो जाना चाता था लेकिन तभी फोरण कुछ सोच के वो दुबारा वैट जाता है यानि अब वो भी गेम खेलना चाता था पेसों के खातर कोई भी उटकर बाहर नहीं जाता यानि हर कोई पैसे की लालिश में वो गेम खेलना चाता था शेफट उनसे कहता है कि जैसे कि अब आप सब इस गेम को खेलना चाते हैं उन्हें punish किया करता था। सब काफी डर जाते हैं और वो businessmen अपने 50,000 डॉलर्स उठाकर भागने लगता है। तो shepherd उसे रोक लेता है और कहता है कि अब तुम्हारे पास मौका नहीं है। पहले मैंने तुम्हें कहा था लेकिन अब तुम नहीं जा सकते। इसके बावजूद वो businessmen वहां से जाने लगता है तो उसे shoot कर दिया जाता है। इस चीज़ को देखकर सब participants काफी डर जाते हैं। उनका पहला डियर स्टार्ट होता है और उनके सर पर electrical belts लगाई जाती है जो कि उन्हें shop देने वाली थी। सबसे पहले काल पर बारी आती है। उसके सर पर बेल लगाती जाती है और उसके साथ वो खामोश लड़की होती है। काल से चूस करने को कहा जाता है कि वो चूस करें किस को shop दिया जाए। काल काफी राहम दिलादमी था तो वो कहता है कि मुझे shop दे दें। अमपारी उस खामोश लड़की की तरफ आती है और उसके साथ उस बुरी औरत के सर पर बेल लगाई गई थी। उस लड़की से जब उसा जाता है तो वो कहती है कि इस बुरी औरत को shop दे दो क्यूंकि वो बहुत बुरी लड़की थी। वो बिचारी बुरी औरत शौक को किस तरहां से परदाश करती है ये बहुत painful था। इसी तरह अमपारिया रिवॉल्व होती रहती है और वो लोग अपने डियर बूरे करते रहते हैं। लुकस को भी दो बार शौक लेना पड़ता है क्योंकि वो भी अच्छा आदमी था। वो आयरिस को शौक देने की बज़ाए खुद पर दुबारा शौक ले लेता है। अब आयरिस की बारी आती है। उसकी अगेंस जो पार्टिस्मेंट था वो काल था। आयरिस भी बहुत अच्छी लिड़ की थी और रहम दिल थी तो वो काल को शौक नहीं देती और खुद पर शौक ले लेती है। ये चीज सब के लिए बहुत पेंटफुल थी। और जोंकि इस डियर में सब जीच चुके थे तो कोई भी इलिमिनेट नहीं होता। सब पार्टिसमेंट्स काफी डरे हुए होते हैं और तबी वहाँ पर शेफट का बेटा आता है जो के उन पर हसने लगता है। वहाँ पर वो आदमी जो के आर्मी में रह चुका था उटकर उसे पहस करने लगता है कि तुम्हें शरम आनी चाहिए। तो शेफट का बेटा कहता है कि तुम अपनी स्पाथ पर पिछता होगे और ये करकर वहाँ से चला जाता है तो फिर शेफट वहाँ पर आता है और कहता है कि चले दूसरा डियर स्टार्ट करते हैं। में बस्ट्राइब किया तो उसका बहुत खुन बह सकता है तो आईरिस ना चाहते हुए भी उसको तीन बार हिट कर देती है जिससे उसकी स्किन उधर जाती है और उसका खुन आने लगता है आप बारी आती है लियुकस की उसको दो अप्शन्स ये दी जाती है कि तुम चाहते हुए तो आईरिस को ठाइ में स्टैप कर तो वरना उसी एक्स आर्मी परसन को तीन बार विप करो 1530 को तीन बार करो यानि उसी लेधर स्ट्रैप से मारो वहाज में कहता है क्योंक्ता रहाना चाहते हुए उसे तीन बार मारता है यह सब्धिकर शेफिट का बेटा काफी खुश हो रहा था क्यूंकि उसने जान बूच कैसा किया था कि उसे बदला ले सके अब बारी आती है उसी आर्मी पर संग उसे ऑप्शन दिये जाती है कि तुम चाहो तो लियुकस को उसे बिदो ऑफ्शन दीचाती है कि यहां तो उसाादमी को दुबारा से इट करो उस्टैप करो उसी लेदर श्ट्रीप से यहां तो उस बुदी ऑर्यूरत के पाओं में स्टैप कर दो अब वो आदमी उस एक्स आर्मी परसन की हालत देग देख चुका था और उसे दुब पूरी औरत की बारी आती है और उसके अगेंस जो पार्टिस्पेंट्स थे वह वही खामोश लड़की थी और उसको भी जो दूसरी ऑप्शन दी गई थी वह एक सार्मी परसंट पर तीन बार हिट करने की थी वह अपना बदला लेती है और उस खामोश लड़की के पाऊं में स्टाप कर देती है अब नेक्स बारी उसी खामोश लड़की क्या दी है उसे भी ऑप्शन दी जाती है कि उसी आदमी को तुम तीन बार हिट कर दो लेडर स्ट्रिप से या फिर किसी भी पार्टिस्पेंट को स्टाप कर दो वो उड़ती है और कहती है कि मैं कहीं में कर स्टाप कर देती है लेकिन लखी ली आईरिस को ज्यादा गहरी जोड नहीं आती फिर वहां पर शोर मच जाता है कि वह बूड़ी और कोई हल चल नहीं कर रही ना ही कुछ बोल रही है जब उसे चेक किया जाता है तो फो पिचारी मर चुकी थी उसकी डेट बोड़ी को स् काल की और उसे भी सेम ऑप्शन दी जाती और दूसरी ऑप्शन में कहा जाता है कि ल्यूकस के पाउंपर स्टैप करना होगा वहां पर वो खमोश लड़की कहती है कि हमें एक दूसरे की हेल्प नहीं करनी चाहिए अगर हम एक दूसरी को ही बचाते रहे तो एलिमिनेट कौ सके तो उसे भी उठाकर उस कमरे से बाहर निकाल दिया जाता है अब शेफर्ड और उसका पटलर अगले डियर के बारे में सोच रहे होते हैं तो ल्यूकस देखता है कि दर्वासा खुला हुआ है वो आईरिस को लेके दर्वासे से बाहर जाता है और सेक्यूरिटी कर्ट्स दर्वासे बंद होते हैं तभी शेफर्ड का पीटा उसकी पास आ जाता है और उसे टॉर्शर करता है लेकिन मौका देखकर आईरिस उसको स्टैप कर देती है जिससे वो गिर जाता है दूसरी तरिफ आईरिस के भाई का जो डॉक्टर था उसे काफी शिर्मिंदगी हो रही सब्क कर देता है वो आईरिस ओठाकर दुपारा उस ब्निंगे में ले आता है वोonne शेफर्ड को बताता है कि आपका बेटा आईरिस को तंक कर रहा था तो शेफे डाये से कहता है कि इस बात के लिए मैं आपसे माफी मांगता हूं और वो लो गेम फिर से स्टार्ट करते हैं अब नेक्स डियर में एक बहुत बड़ा ड्रम लाया जाता है जिसके अंदर पानी बढ़ा हुआ था उनसे कहा जाता है कि आपके पास दो ऑक्शन्स हैं यहां तो दो मिन और तुम्हें अपने हाथ पर इसे बोढ़ना होगा वो आदमी खुश हो जाता है कि चलो यह तो एक छोटी सी डियर है लेकिन पटाखा जब उसके सामने आता है तो वह कोई पटाखा नहीं होता बलकि बॉम होता है उसके हाथ के साथ टेप के साथ बांग दिया जाता है जै अख़र एक आँखबनी होती है शेफ़र्ट उसे कहता है कि तुम्हें अपनी आँग पर ब्लीड से कट लगाना होगा। लिईकास कहता है कि ऐसे कैसे पॉसीबल है वो यह मना करने से इंकार कर देता है लेकिन शेफ़र्ट कहता है तुम्हेरे पास 30 सेकिंड का टाइम है सर तो ल्यूकस और तो कुछ कर नहीं सकता था तो वो तरते तरते अपनी आंग पर कट लगा लेता है अब आईरेस की बारी आती है तो वो चूस करती है कि वो पानी की ड्रम में दो मिनट तक अपना सास रोग लेगी शेफट का बटलर उसका सर पकड़ कर लगता है कि कहीं वो अपना सर नहुपर कर ले जैसे ही वो अपना मूँ पानी में डालती है तो वो अपने भाई के बारे में सोचने लगती है उसकी भाई ने उसे बताया था कि सिस्टर मैं ऐसी जिन्दगी जीना चाहता हूँ वो इस सब सोच रही होती है कि ये मुझे अपने भाई के लिए करना है और लखेली दो मिनट कुजर जाते हैं और वो सिर्वाइफ कर जाती है अब भारी आती है उसी खामोश लिर्की की वो कहती है कि मुझे पानी से डर लगता है और इन्वैलब को चूस करती है जब वो इन्वैलब खोलती है तो उस पर एक ट्रम बना होता है और उसके अंदर फोर लिखा होता है यानि कि उसे उस ट्रम में चार मिनट तक सांस रोपना होगा बटलर उसका सर पानी में डाल देता है लेकिन वो यह बरदाश्ट नहीं कर पाती और सफोकेशन से उसकी डेथ हो जाती है अब सिर्फ दो पार्टिस्मेंट्स बचे थे एक आईरिस और एक लिउकस तो शेफर्ट टॉस करता है जिसमें आईरिस चीज जाती है तो शेफर्ट उसे कहता है कि तुम्हें दो उप्शन Dieses दी जा रही है या तो पहली उप्शन यह है कि तुम लिउकस की चान बचा सकती हो उसे अपने साथ खर ले जा कर लेकिन इस दुरत में तुम्हें कोई पैसा नहीं मिलेगा और दूसरी option ये है कि तुम Lucas को shoot कर दो और अपना धेर सरा इनाम लेखे यहां से चली जाओ तो Lucas Iris को बताने लगता है कि मेरी भी तीन बहने है और उसे कहता है कि मुझे shoot ना करो हम दोनों मिलकर घर चले जाते हैं और मेहनत करके कहीं और से पैसे कमा लेंगे प्लीज ऐसा नहीं करो लेकिन Iris के अंगों के सामने अपना भाई आ जाता है और वो ना चाहते हुए भी गन उठाती है और Lucas को shoot कर देती है Shepherd और उसका बटलेर उसके लिए clapping करने लगते हैं कि तुमने कर दिखाया तुमने ये कर लिया Iris उसे shoot करके अपना set नीचे कर लेती है जो कि इस बात का sign था कि उसे उसे shoot करने के विज़ा से काफी शर्मिंदगी हो रही थी Shepherd उसे डियर सारे पैसे देता है और बताता है कि हमने तुमारे भाई के लिए Porn, Marrow, Donal भी ढूंड लिया है Iris अपने घर पहुंचती है बहुत सुबा का टाइम होता है और वो देखती है कि उसका भाई सो रहा है वो अपने भाई को जगाना नहीं चाती थी वो shower लेने चली जाती है और fresh हो जाती है जब वो वापिस अपने भाई के कमरे में उसे उठाने आती है तो देखती है कि उसने बहुत सारी मेडिसन्स खाकर सुसाइट कर ली है Iris देखके काफी शौक्ट हो जाती है और इसी के साथ ये movie भी अंड हो जाती है इस movie के दो moral lessons है कि लालच करने से हमारा अपना ही नुकसान होता है और इनसान के लिए पैसा साथ आहम नहीं बिलकि रिष्टे साथ आहम होने चाहिए थैंक यू फॉर वाचिंग